नमस्कार, मैं हूं barunbabul और आपने देखना शुरू किया है GS news. चुनावी महामुकाबला शुरू है। बिहार विधानसभा चुनाव के 152 बिहपुर और 153 गोपालपुर विधानसभा में नामांकन की प्रक्रिया समाप्त हो चुकी है और स्क्रूटनी की प्रक्रिया जारी है। लगातार महामुकाबला पर कवरेज हेतु GS news की टीम अब विभिन्न प्रत्याशियों से मिलेगी और आपको रूबरू कराएगा यहां की स्थिति के बारे में। इसी बीच आज हमारे साथ हैं गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र से निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनावी मैदान में विपिन कुमार मंडल। विपिन जी, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे GS news में।
नमस्कार। सबसे पहले तो मैं सब लोगों को नवरात्रि की शुभकामना देना चाहता हूं। जी,
आज एक विपिन मंडल, यह विपिन मंडल कौन है जो दियारा से शुरुआत हुई और आज चुनावी मैदान में है?
आज तक विपिन मंडल इस्माइलपुर की आवाज़ हुआ करती थी। इस्माइलपुर के लोगों ने ही कहा कि आप विपिन जी गोपालपुर विधानसभा में आए। गोपालपुर विधानसभा में हर क्षेत्र में समस्या का अंबार लगा हुआ है, चाहे बाढ़ की समस्या हो, सड़क की समस्या हो, भ्रष्टाचार हो, हर जगह समस्या समस्या है। अब देख लें, इस्माइलपुर पिछले 3 साल से बाढ़ का बांध बनना है और वो अधूरा पड़ा हुआ है। रंगरा में मदरौनी के पास 1200 मीटर मिसिंग लिंक है, कटा हुआ है, उससे हमारा 2 पंचायत प्रभावित हो रहा है।
वर्तमान में आप किसी जनप्रतिनिधि का किरदार निभा रहे हैं पहले से आप?
जी जी, वर्तमान में जिला पार्षद हैं इस्माइलपुर से।
इस्माइलपुर के जिला पार्षद होने के बाद ये इस विधायक के क्षेत्र में एंट्री, मतलब कि समाज की। और
नहीं, सरकारी योजना आ रही है, हर पैसा आपको मिल रहा है, लेकिन ठीक ढंग से क्रियान्वयन नहीं हो पा रहा है। बांध में करीब 44 करोड़ रुपया आया हुआ है, पड़ा हुआ है, लेकिन अभी तक किसानों को पैसा नहीं मिला। इसके लिए जिम्मेवार कौन होगा? जिम्मेवारी इसकी कौन लेगा? मदरौनी में 1200 मीटर बांध कटा हुआ है, उसका प्रपोजल तक नहीं जा पाया है, इसकी जिम्मेवारी कौन लेगा? 4 महीना लोग बाढ़ से तबाह रहते हैं। मैंने तो एनालिसिस किया है कि इस बाढ़ में जो हमारा लोग प्लान कर रहा है, वो अगर बांध बन जाए, छोटे छोटे टुकड़ों में बांध बना के उसको सुसज्जित किया जाए, तो जितने लोग हमारे बाहर जाके कमाने जा रहे हैं वो घर में ही स्वरोजगार उत्पन्न कर सकते हैं।
अच्छा, एक सवाल है कि आखिर जब विपिन मंडल चुनावी मैदान में है जिला परिषद से, तो वो निर्दलीय प्रत्याशी ही क्यों?
मेरा जीवन ग्रामीण परिवेश से मैं पला बढ़ा और बचपन से ही देखा कि समस्याओं का अंबार पड़ा हुआ है और राजनीति में आना मेरा मकसद नहीं था। मैं जब सार्वजनिक क्षेत्र में डेयरी से जुड़ा तो लोगों की समस्या को नजदीक से जाना, और सड़क नहीं था इस्माइलपुर में हुआ करता था, लोग वोट बहिष्कार तक किए। उसके बाद फिर लोगों ने ही कहा कि विपिन जी जिला परिषद का चुनाव लड़े, मैंने जिला परिषद का चुनाव लड़ा और वहाँ की आवाज़ बना। जब आज मैं देखता हूँ कि इस्माइलपुर के लोग सड़क तो बन गई लेकिन बाढ़ में फिर पुनः कर जाता है, तो स्थिति जस की तस है। और सड़क बनने से सिर्फ एक जाति के एक कौम के लोग सड़क से नहीं निकलते हैं, हर लोग जाते आते हैं, हर लोगों की सुविधा मिलती है।
लोगों को कहते हुए सुना है कि विपिन मंडल दियारा पुत्र है। ये दियारा पुत्र क्या होता है, जरा इसके बारे में बताएं।
ये तो लोगों का बड़प्पन है कि विपिन मंडल को दियारा पुत्र बोलता है। मैं इतना मानता हूं कि लोग एक दिन चुनाव में वोट करते हैं और जनप्रतिनिधि को 5 साल तक उनका सहयोग करके उनके आवाज को बुलंद करना होता है।
अच्छा, आपकी लड़ाई अगर किससे, आप किनसे लड़ने चुनाव मैदान में उतरे हैं, अगर एक सवाल हो आपको।
एक दबंगई से मान के चलिए हम जिला पार्षद हैं, हम सबसे मिलजुल रहे हैं, सबसे बात कर रहे हैं। एक अदना सा आदमी भी जो आपको वोट देता है उसकी वोट की महत्ता को आपको दिखाना होगा कि विपिन मंडल के पास वो क्यों आया, अपनी समस्या को लेके आया, उसकी बातों को सुनना होगा। लेकिन वर्तमान में जो लोग राजनीति में हैं वो तो डांट टपक के भगा दे रहे हैं, उनकी समस्या को नहीं सुन रहे, लोग इधर उधर भटक रहे हैं और जगह जगह शोषित हो रहे हैं।
आज दियारा क्षेत्रों की मांग को आप लेकर आगे बढ़ते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे गांव भी हैं, गोपालपुर विधानसभा क्षेत्र की बात करें तो बहुत सारे ऐसे भी गांव हैं जहां की लोगों के साथ काफी समस्याएं हैं, सिवाय बाढ़ और कटाव के।
अब एक मुश्त रंगा प्रखंड में वोट है और हमको लगता है 15 साल से रोड की स्थिति जस से तस है, डुमरिया से लेकर टिंगटिंगा पर, और आप वहां मोटरसाइकिल से भी बढ़िया से नहीं जा पाएंगे, ये स्थिति बनी हुई है। आपका रेलवे ढाला से ये राजेंद्र कॉलोनी के बगल वाला रास्ता हमको लगता है 15 साल से ज्यों का त्यों पड़ा हुआ है। RWD से जितनी भी सड़कें हैं, आप लक्ष्मी ढाबा से 14 नंबर के बीच वाली रोड देख लीजिए, जितनी भी सड़कें हैं सब मेंटेनेंस हो ही नहीं रहा। आप रसलपुर से और NH के बीच का रास्ता देख लीजिए, स्थिति जस की तस है, कोई देखने वाला नहीं है, रोज एक्सीडेंट हो रहा है, लोग रोज मर रहे हैं।
अच्छा, आपको लगता है कि बिहार में जो एनडीए की सरकार है, लगातार जो कार्य किए जा रहे हैं वो आपको संतुष्ट करता है, यानी आप उनके कार्यों से संतुष्ट हैं?
नहीं, सरकार की योजनाएं चल रही है, सरकार पे मुझे आपत्ति नहीं है, लेकिन सरकार की योजनाओं को सही तरीके से क्रियान्वयन कराने वाला आज तक नहीं मिला। मैं पिछले 4.5 साल से जिला पार्षद हूं और देख रहा हूं कि एक भी बैठक में कोई सांसद विधायक आज तक नहीं पहुंचे। आपने इतनी जनता ने इतनी बड़ी जिम्मेवारी आपको दी है, लेकिन आप उनकी जिम्मेदारी से भाग रहे हैं।
अच्छा, नौगछिया ग्रामीण क्षेत्रों की बात हो गई, दियारा क्षेत्रों की बात हो गई, नौगछिया बाजार क्षेत्र जो है, जो लोगों के जीविकोपार्जन के बाद का एक बड़ा स्थल है जहां खरीद बिक्री और होती है, बहुत सारी समस्याएं हैं, इस पर आपका क्या कहना है, क्या विचार है आपका?
नौगछिया में भी जाम की समस्या है, रेलवे ढाला जो बनना है वो अधूरा पड़ा हुआ है। 14 नंबर NH से मकनपुर वाला रास्ता देख लीजिए, बरसों से जर्जर स्थिति में है। इस पर भी ध्यान देने की जरूरत है। जाम की समस्या हो चाहे फल सब्जी वाले की समस्या हो, सबको दूर करने की जरूरत है।
स्वास्थ्य सेवाएं जो है वो विपिन जी बहुत ही बदतर है नौगछिया की। प्रत्येक दिन सड़क दुर्घटनाएं हो रही है लगातार, अभी भी वर्तमान में प्रत्येक दिन दुर्घटनाएं हो रही है। लेकिन दुर्घटनाएं तो चलिए सड़क पर होती है, लेकिन एक बड़ी समस्या नजर आती है कि अस्पताल से सीधा मायागंज रेफर कर दिया जाता है, यहां व्यवस्था नहीं है।
हम व्यवस्था के नाम पे अब जीरो कर सकते हैं और पुल में जाम की समस्या भी बनी रहती है।
जी।
छोटी दुर्घटना होने के बाद लोग को मायागंज भेजा जा रहा है, तो यहाँ पे विशेष व्यवस्था होनी चाहिए जो कि हमको मायागंज रेफर नहीं करना पड़े। एक बहुत बड़ा पार्ट जो मायागंज से रिलेटेड है, 7 जिला उसमें इलाज होता है, लेकिन पुल को छोड़ के इस साइड में मधेपुरा, कहलगांव, मधेपुरा सॉरी कटिहार और आपका ये खगड़िया, अगर ये हब बना दिया जाए तो लोग को उस पार नहीं जाना पड़ेगा, यहीं पे इलाज होगा।
और कुछ ऐसे मुद्दे जो लोगों तक आपके पहुंचे, कुछ ऐसे मुद्दे जो लोगों तक इसकी जानकारी हो, जो आपका मुद्दा हो।
सबसे बड़ा मुद्दा मेरा सबसे पहले होगा बाढ़ विस्थापितों को पुनर्वास करवाना। अब जैसे बिनटोली तटबंध हो गया, मदरौनी हो गया, सोहरा हो गया, लोग जैसे तैसे पड़े हुए हैं। लोग बता रहे थे कि पर्चा मिल भी गया है लेकिन उनको जमीन नहीं मिल पाया है, तो ये बहुत बड़ी समस्या है। इस समस्या को सबसे पहले निराकरण करवाना है। रोड की समस्या है, रोड आपने तो योजना डाल दिया लेकिन आज तक निगरानी नहीं किया, बना कि नहीं बना, क्या हुआ, तो ये सब समस्या को लेकर हमको काम करना है युवाओं के साथ।
खेल खिलाड़ी की तरफ भी क्या आपने कुछ सोचा है? यहाँ के जो खिलाड़ी हैं वो काफी संकटकालीन समय उनका भी बीतता है।
नवगछिया अनुमंडल में 2 पार्ट में बटा हुआ, एक बिहपुर एक नवगछिया। बिहपुर खेल के मामले में
बिल्कुल बिल्कुल, खेल के मामले में निरंतर हम पाठकों को भी दिखाते हैं कि खेल में लगभग विधाएं वहां चलती है और अच्छी तरीके से चलती है।
क्यों चलती है, वहाँ युवाओं के साथ उनके गार्जियन स्वरूप कोई भी नेता हो, जनप्रतिनिधि हो, या वहाँ के बुजुर्ग हो, एक मुश्त वो लोग लगे हुए हैं। वहाँ आपका फील्ड भी है, और इंडोर स्टेडियम भी बना हुआ है, सब सुविधा है, लेकिन Naugachia में कोई सुविधा आज तक नहीं मिल पाई युवाओं को। युवा 70% युवा हैं यहाँ जो 35 साल तक हैं, लेकिन उनके लिए कोई व्यवस्था नहीं है, उनसे बात करने तक के लिए लोग नहीं आ पा रहे।
आपके युवाओं के प्रति क्या विचार है, यानी कैसे विचार है युवाओं के प्रति आपके?
सब युवाओं को साथ लेके उनसे विचार विमर्श करके क्षेत्र का विकास किस दिशा में ले जाना है, हम युवा तय करें, यही मेरा विचार है।
अच्छा, आपको लगता है कि लॉकडाउन का प्रभाव जो है वो आगामी कई वर्षों तक रहेगा और इसमें सरकार और लोगों के बीच एक सामंजस्य होना अनिवार्य है?
नहीं, छोटे छोटे रोजगार उत्पन्न करके इस समस्या को दूर किया जा सकता है। शुरू में मैंने बताया, अगर इस्माइलपुर का बांध बन जाता है तो करीब 40,000 एकड़ जमीन जो कि बाढ़ से मुक्त हो जाएगा और वहां पे हम 3 फसल ले सकते हैं। हमने एनालिसिस किया है कि एक फसल में अगर एक फसल भी बढ़िया से हो तो 1200 करोड़ रुपया सालाना बचत होता है। एक साल मैंने बांधा था उस बांध को, 80 मीटर के बांध को, उससे करीब 1 महीना 2 महीना पानी नहीं आया था। और एनालिसिस किया कि करीब 1 लाख जानवर प्रत्येक दिन अगर 100 रुपया भी बच रहा है तो करीब 1 करोड़ पर डे, और मैंने यहाँ की जनता को 40 करोड़ रुपया 40 दिन में 40 करोड़ रुपया बचा के दिया था।
अच्छा, एक सवाल और था कि एक जिला परिषद सदस्य जो लग्जरी गाड़ी में रह सकता है, अच्छे कमरे में एसी लगा कर रह सकता है और हमेशा वो अच्छे समय व्यतीत कर सकता है, लेकिन फिर भी वो एक लुंगी और एक तौलिया पहनकर और हाथ में वो Social media पर आपका फोटो जमकर वायरल हुआ कि खुद से कुदाल लेकर वो जो
हम हमेशा ग्रामीण परिवेश में पले बड़े हैं। अपने दादा को देखे खेत में कुदाल पालते हुए, अपने गार्जियन को अभी भी जब निकलते हैं क्षेत्र से करीब 6000 लोग पर डे आते हैं। आपका खड़ीक हो, तुलसीपुर हो, पकड़ा हो या फिर मकनपुर हो, यहाँ लोग आते हैं केला के खेत में अपने दिन भर का काम करते हैं और शाम में अपना मेहनताना लेके चले जाते हैं। और जब मैंने उस समस्या को देखा, समस्या आखिर है क्यों, तो सबसे बड़ी समस्या नजर आई बाढ़। और 80 मीटर का बांध जो मैंने बनाया था वो करीब करोड़ों रुपया का बचत ये 2 महीना में दे गया। तो हमको लगा कि अगर जिला पार्षद अपने खेत में कुदाल चला सकता है तो सार्वजनिक काम में क्यों नहीं चला सकता।
बिल्कुल बहुत।
मेरा विचार यही है कि युवाओं को ज़्यादा से ज़्यादा राजनीति में आना चाहिए, जिससे सर्वांगीण विकास हो। जब तक युवा राजनीति में नहीं आएंगे, लोगों की समस्या को नहीं जानेंगे, तब तक हमारे क्षेत्र का विकास नहीं हो सकता। आप एक बार विश्वास करें कि आप गोपालपुर के आवाज़ को विपिन मंडल को दें, विपिन मंडल गोपालपुर की आवाज़ बने। जिस तरह इस्माइलपुर का आवाज़ अभी तक विपिन मंडल है, उसी तरह गोपालपुर की आवाज़ बने। फिर आपसे हम सवाल पूछें, मैं जवाब, अभी रोड कट रहा है, लोग को पता नहीं होता, सुबह में ईंटा गिरना चालू हो जाता है।
लोग सुबह देखते हैं कि रोड मेरा चलने लायक हो गया, वही आवाज मैं बनना चाहता हूँ। लोगों को बताना नहीं पड़े कि विपिन यहाँ ये काम पड़ा हुआ है। तो मैं गोपालपुर की आवाज बनना चाहता हूँ और सारे युवा इस मुहिम को आगे बढ़ाएं और सहयोग करें।
तो आज हमारे साथ गोपालपुर विधानसभा के निर्दलीय उम्मीदवार विपिन कुमार मंडल, इनकी जो बातें हैं वो मैंने आप तक पहुंचाई है। जो सबसे बड़ी समस्या है Naugachia में बाढ़ त्रासदी की, कटाव की, सड़क की व अन्य की, इन्होंने अपनी बातें आपके सामने रखी है और इस बार ये निर्दलीय प्रत्याशी के रूप में चुनावी मैदान में है। तो चुनावी बिगुल बजने के बाद जो बिहार की राजनीति है उसमें लगातार उछाल आएगा ही आएगा, लेकिन इस बार गोपालपुर विधानसभा में कैसी स्थिति होगी ये हम आपको निरंतर दिखाते चलेंगे। कैमरामैन अभिषेक के साथ मैं barunbabul और आप देख रहे हैं GS news.